हरे कृष्णा, जय Shri Radhe, welcome back to my channel Krishnaloveart. तो ये देखिए, आज इस तरीके की ड्रेस हम गोपाल जी के लिए आज के इस वीडियो में बनाएंगे। ये मैंने छोटे से laddu gopal जी के लिए बनाई है, एक और दो नंबर के गोपाल जी के लिए। आप इसको बहुत ईजीली बना करके फटाफट से तैयार कर लेंगे। इससे पहले की वीडियो में मैंने इस तरीके की बड़ी ड्रेस बना करके आपको दिखाई है और एक वीडियो में मैंने ये सेम पगड़ी भी आपको बनाना बताया है। तो आप जा करके मेरे चैनल पर वीडियो को चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं हमने गोपाल जी की ड्रेस किस तरीके से बनाई है। आप बहुत ही इजीली इसको बना करके फटाफट से तैयार कर लेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये सर्कल कट कर लिया है। इसकी मेज़रमेंट आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए छः इंच इसकी मैंने लंबाई चौड़ाई रखी थी और फिर इसका सर्कल कट कर दिया है। अब इसको ये देखिए मैंने दो फोल्ड कर दिए हैं, एक फोल्ड किया फिर एक फोल्ड और किया, फिर इसी के साथ हम यहाँ पर यहाँ से ये देखिए एक फोल्ड और इसको हम कर लेंगे। यहाँ से देखिए मैंने इसको तीन फोल्ड कर दिए हैं। अब यहाँ पर इसके बाद हम ये देखिए एक सर्कल से निशान लगाएंगे सर्कल का। तो यहाँ पर पेंसिल से मैं ड्रॉ कर लेती हूँ, आप किसी भी हेल्प से भी कर सकते हैं, बॉटल वगैरह की कैप वगैरह से या फिर किसी भी चीज़ से। आप इसको ये देखिए एक सर्कल सा यहाँ पर हम कट कर लेंगे। अब इसको हम सीज़र की हेल्प से इसको कट कर देते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेते हैं अच्छे से, फिनिशिंग से सर्कल शेप में ही हम इसकी यहाँ पर देखिए हमने कटिंग कर ली है। अब इसको देखिए इस तरीके से ओपन करेंगे तो देखिए इसमें ये शेप में आ गया है बिल्कुल। अब इसको हम यहाँ से भी एक कट कर लेंगे, कमर के लिए छोटा सा कटिंग लगा देंगे, बिल्कुल आधे इंच से भी छोटा सा कट लगाएंगे क्योंकि हम ये छोटी सी ड्रेस बना रहे हैं। ज़्यादा बड़ा कट लगाएंगे तो ये बीच का सेंटर का कट हमारा ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो इसलिए देखिए मैंने ये छोटा सा ही कट लगाया है। अब इसके ऊपर हम यहाँ पर कपड़ा पेस्ट करेंगे। तो ये मैंने कॉटन का फैब्रिक ले लिया है, इसके हम ऊपर और नीचे दोनों की साइड यहाँ पर ग्लू की हेल्प से मैं इसको पेस्ट करूँगी। आप चाहें तो ऑल पिन लगा करके भी इसको अच्छे से पेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए ऊपर नीचे की साइड पेस्ट करने के बाद इसको हम यहाँ से थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा करके कट कर लेते हैं फैब्रिक को। फिर इसको जो हमने ये सर्कल शेप में कट करा था बुकरम पीस को, उसके उसी से हम यहाँ पर इसको फिर हम कटिंग लगा देंगे। तो इस पर हम ये सर्कल सर्कल शेप हमारी आ रही है, इससे हम कटिंग लगा देंगे, फिर इस पर सिलाई लगा देंगे।
तो देखिए इस पर सिलाई भी हमने लगा दी है। तो अब इसको हम यहाँ से एक हम यहाँ पर सेंटर से कटिंग लगाएँगे। ये देखिए इधर से हम यहाँ से कट लगा देते हैं सेंटर से। अब इस पर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ से लेके पूरे राउंड शेप में सिलाई लगाएँगे। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर इस पर हम हम नेट लगाएँगे। तो यहाँ पर नेट का फैब्रिक मैंने देखिए ले लिया है। अब यहाँ से यहाँ तक जितने भी हमारी मेज़रमेंट आ रही है, आप साइज़ करके देख लीजिए, नाप करके, और फिर इसके हिसाब से ही यहाँ पर ये स्ट्रिप कट कर लेंगे हम नेट की। तो ये मैं कट कर लेती हूँ। ये देखिए नेट की स्ट्रिप मैंने कट कर ली है। अब इसको हम यहाँ पर इसकी फ्रिल बना लेंगे। छोटी छोटी प्लेट्स बना करके इसकी तैयार कर लेंगे इस तरीके से। प्लेट्स डालते जाएँगे, ऊपर की साइड सिलाई लगाएँगे तो ये फ्रिल बन करके हमारी रेडी हो जाएगी। तो चलिए इस पर फ्रिल बना करके इसको तैयार करती हूँ मैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये फ्रिल तैयार कर दिए हैं। अब इसको हम यहाँ इसके बेस के ऊपर लगाएँगे। तो यहाँ पर इधर से स्टार्ट करेंगे लगाना, इधर की साइड से, और पूरे राउंड पर इस पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, पूरे राउंड पर सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। तो चलिए इस पर भी पहले मैं आपको सिलाई लगा करके दिखाती हूँ। इधर से सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो देखिए पूरे राउंड पर इस पर सिलाई लगा दी है और फिर हम छोटी छोटी ये जो हमने प्लेट्स इस पर डाली थी, प्लेटों को एक एक इस तरीके से लेते जाएँगे और फिर सिलाई लगाते जाएँगे। तो चलिए इस पर भी सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए प्लेटों को भी इस तरीके से हमने सेट करके सिलाई लगा दी है। अब जो भी हमारा ये एक्स्ट्रा आपको नेट का ये देखिए फैब्रिक दिख रहा है, इसको इस तरीके से हम यहाँ से कटिंग करके निकाल देंगे पूरे फैब्रिक को। तो देखिए मैंने निकाल दिया है। अब ये इस तरीके से बेस हमारा इतना बन करके तैयार हो गया है। अब इसके सेंटर में हम यहाँ पर इसमें बेल्ट लगाएँगे। तो बेल्ट लगाने के लिए पीछे की साइड मैंने ये नेट का फैब्रिक ले लिया है। पूरे राउंड पर सिलाई लगा देंगे यहाँ पर इसमें भी।
तो देखिए इस पर सिलाई लगाने के बाद इसको आगे की साइड भी हम फोल्ड करेंगे और फिर इस पर एक सिलाई और लगाएँगे। देखिए सिलाई लगाने से पहले इसके अंदर हम यहाँ पर डोरी रख करके सेट कर देंगे। तो यहाँ पर डोरी मैंने ले ली है, अंदर के साइड इस तरीके से रख देंगे और बाहर के साइड रख करके इसको फैब्रिक को सिलाई लगा देंगे। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद ये डोरी भी हमारी लग करके तैयार हो गई है, सेट हो गई है अंदर। तो ये इतना बेस बन करके हमारा तैयार हो गया है, एक्चुअली रेडी हो गया है। अब इसको आप अपने हिसाब से किसी भी तरीके से डेकोरेट कर लें। तो यहाँ पर मैं ये चोली बना रही हूँ। चोली बनाने के लिए ये देखिए मैंने पतली सी स्ट्रिप ली है, एक इंच की चौड़ाई ली है इसकी। अब इसको हम यहाँ पर एक फोल्ड मैंने कर लिया है और इसको यहाँ पर ये देखिए गोटा रिबन से इसको इस तरीके से ओपन वाली साइड से लॉक कर देंगे सिलाई लगाकर। तो देखिए सिलाई लगा दी है। अब इस पर हम यहाँ पर इसके दो पीस करके कट कर लेंगे और इसको इस तरीके से रख करके थोड़ी दूर पर, बिल्कुल आधे एक इंच की दूरी पर, आधे पौने इंच की दूरी पर रख करके एक दूसरे को जोड़ करके सिलाई लगा देंगे तो ये आपस में जॉइंट हो जाएंगी। तो यहाँ पर इसमें हम सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये बना करके चोली भी हमारी तैयार हो गई है। अब ये ड्रेस बन करके हमारी कंप्लीट हो गई है। नीचे की साइड मैंने इस पर डोरी भी लगा दी है। अब इसको मैं आपको फाइनल डेकोरेट करके दिखा देती हूँ कि हमारी ये ड्रेस किस तरीके से बन करके फाइनल लुक में तैयार हुई है। ये लेस मैंने यहाँ पर ये ले ली है पतली सी, इसके यहाँ पर ये कॉर्नर पर रख करके मैं इसको सिलाई लगाऊंगी, उसके बाद इसको मैं डेकोरेट कर दूंगी। तो यहाँ पर ये देखिए मैं इसको लगा लेती हूँ ड्रेस के बिल्कुल यहाँ कॉर्नर कॉर्नर पर मशीन की हेल्प से लगा करके इसको मैं। तो देखिए लग करके भी हमारी तैयार हो गई है। अब इसको मैं डेकोरेट करके आपको दिखा देती हूँ। तो ये ड्रेस बन करके हमारी कंप्लीट हो गई है। ये देखिए इस तरीके से मैंने ये डेकोरेट करके तैयार कर दिया है। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, गोपाल जी की पोशाक भी आपको पसंद आई होगी। ड्रेस अगर अच्छी लगे, वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching my video.